तू ही सागर, तू ही सागर है, तू ही किनारा। ढूंढता है तो किसका सहारा? ढूंढता है तो किसका सहारा?
नमस्कार, गुजरात से मैं भद्रायु। नई शिक्षा नीति दो शून्य दो शून्य के ये तीसरे एपिसोड में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज तक हमने अच्छी तरह से दो पिछले एपिसोड में देखा है कि हमने मातृभाषा में प्राथमिक शिक्षा के बारे में और त्रिभाषा फॉर्मूला और संस्कृत के स्थान के बारे में नीति जो बता रही है उनका विश्लेषण किया है। मैं ये बताना मुनासिब समझूँगा ताकि भाषा के बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे पास आए हैं। ऐसा नहीं है कि नीति भाषा के बारे में चिंता व्यक्त नहीं कर रही है, बहुत ही चिंता व्यक्त कर रही है। मैं क्लियरली बताऊँ तो नीति के 22.5 में ये क्लियरली बताया गया है कि दुर्भाग्य से भारतीय भाषाओं को समुचित ध्यान और देखभाल नहीं मिल पाई, जिसके तहत देश ने पिछले 50 वर्षों में ही 220 भाषाओं को खो दिया है। यूनेस्को ने 197 भारतीय भाषाओं को लुप्त प्राय घोषित किया है। विभिन्न भाषाएँ विलुप्त होने के कगार पर हैं, विशेषतः वे भाषाएँ जिनकी लिपि नहीं है। जब किसी समुदाय या जनजाति के उस भाषा को बोलने वाले वरिष्ठ सदस्य की मृत्यु हो जाती है तो अक्सर वह भाषा भी उनके साथ समाप्त हो जाती है। और प्रायः इन समृद्ध भाषाओं और संस्कृति की अभिव्यक्तियों को संरक्षित या उन्हें रिकॉर्ड करने के लिए कोई ठोस कार्यवाही या उपाय नहीं किए गए हैं। ये चिंता नीति में बताई गई है और बाद में जो कुछ भारतीय 22 भाषाओं के लिए करने का इरादा है वो क्लियरली बताया गया है। उसमें एक भाग मातृभाषा है, उसमें एक भाग संस्कृत का है। हमने ये भी चिंता जताई थी कि आज की स्कूल शिक्षा में, आज की कॉलेज शिक्षा में नहीं मातृभाषा है, न कहीं हिंदी है, न कहीं संस्कृत है, तो ये जो नीति में बताया गया वो हम कहाँ से शुरू करें। छोड़ दीजिए, आज का हमारा जो एपिसोड है वो स्कूली शिक्षा के ढांचे में बदलाव के बारे में है।
मैं ये क्लियर कर दूँ, आज तक हम ten plus two plus three में जीते थे। दैट मीन्स एक से दस धोरण तक जाना है, ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा करना है और फिर कॉलेज में तीन साल करने हैं। ऐसे हम आज तक जो कुछ बात करते थे उसमें एक बदलाव आ रहा है। भारतीय शिक्षा की शुरुआत कक्षा एक से ही होती थी। ये जो आंगनवाड़ी, बालवाड़ी वगैरह चलता था, उसमें शिक्षा की बात नहीं थी, पोषण युक्त आहार की बात थी और कम्युनिटी लिविंग की बात थी। लेकिन हम जानते हैं कि वैधानिक तौर से पूरे भारतवर्ष में पहली कक्षा से ही शिक्षा शुरू होती है, तो भी आज इतने सारे Pre-School गली गली में चल रहे हैं कि उनको कैसे हम आइदर पाबंदी लगाएँ या उनको रेगुलेट करें, वो एक बड़ा सा प्रॉब्लम था। होता भी ऐसा रहा है कि Pre-School चलाने वाले के पास कोई नियत अभ्यासक्रम तो है नहीं, एक्टिविटीज क्या करनी चाहिए उनका सुझाव भी नहीं है। एक कोई छोटी लड़की है, उन्होंने उन उनने थोड़ी सी पढ़ाई कर ली है, अभी कोई काम ढूंढना बाकी है, तो उसने सोच लिया कि मेरे पार्किंग प्लेस में एक छोटा सा प्ले स्कूल बना दो, Pre-School बना दो और उसमें दो आया रख के अपना काम शुरू कर दो। बच्चों को खेलना है, कुछ खिलाना है, कुछ हंसाना है और फिर पाँच दिवस के सप्ताह को पूरा करके घर भेज देना है। ये जो बात चल रही थी वो एक तौर से बहुत ही घातक थी, इसीलिए कि कोई अभ्यासक्रम के बिना ये पूरा सिस्टम चल रहा है। आज भी बहुत सारे लोग स्कूल शिक्षा में पहली कक्षा में भेजने के पहले तीन साल कहीं और भेज देते थे और उसका कोई वैधानिक आधार नहीं था। नई शिक्षा नीति ने ये वैधानिक आधार खड़ा कर दिया है, वो एक अभिनंदनीय बाबत मैं समझता हूँ। अभी जो ढांचा होगा वो टेन प्लस टू वाला नहीं होगा, वो ढांचा रहेगा पाँच प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार। पहला जो पाँच रहेगा उसमें दो प्लस थी, ती, तीन रहेगा। पहले जो दो वर्ष रहेंगे उनके पहले तीन प्लस टू में क्या होगा, पहले तीन प्लस टू वाला जो है वो फाउंडेशनल बनाया जाएगा। दैट मीन्स पहली कक्षा में जाने से पहले तीन साल के लिए और पहली और दूसरी कक्षा ये जो पाँच साल हुआ उसको हम फाउंडेशन बताएँगे और उसमें बुनियादी साक्षरता और संख्या ज्ञान का जो बुनियाद है वो मजबूत किया जाएगा। कई स्कूल वाले फरियाद करते हैं कि बच्चा पांचवी कक्षा पास होते निकलता है तो भी वो पढ़ और लिख नहीं सकता। सरकार के कई रिपोर्ट में ऐसा आया है, प्रथम तो पहले से बोल रहा है कि आठवीं कक्षा तक कोई गिन नहीं रहा है, ये कैसे हो रहा है।
ये बात चिंता की थी और इसीलिए ईसीसीई का एक बहुत अच्छा सा early childhood care and education के नाम से प्रयास पहले ही चैप्टर से किया गया है। उसके लिए एनसीईआरटी वगैरह उसका अच्छा सा आधार अभ्यासक्रम बनाने वाले हैं और वो अभ्यासक्रम के आधार पे एक रेगुलेटरी सिस्टम होगा जहाँ तीन plus two that means basic foundation course होगा। तीसरा तीसरा स्टेज होगा जो दूसरा स्टेज होगा जिसको हम फाइव प्लस थ्री बोलते हैं, उसमें स्टैंडर्ड क्लास थ्री, फोर और फाइव रहेगा, जिसको हम प्रिपरेटरी कहेंगे। उसके बाद का जो तीन वाला स्टेज रहेगा वो क्लास सिक्स, सेवन और एट का रहेगा, जिसको हम मिडल एजुकेशन कहेंगे, और लास्ट नाइन टू ट्वेल्व वो सेकेंडरी एजुकेशन कहा जाएगा। उसका मतलब ये है कि सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी यहाँ मर्ज हो रहे हैं। तो अभी पाँच साल में ये रेगुलेटरी बोर्ड होगा। सोचना ये है कि अभी जो बिलाड़ी की टॉप की वजह तरह से जितने Pre-School पूरे भारतवर्ष में गली गली में निकल रहे हैं, क्या हम उनको बोलेंगे कि आप एक दो तीन चार शुरू करो, या जहाँ सिर्फ एक से ही शुरू हो रहा है उनको कहेंगे कि आप पीछे चल के Pre-School शुरू करो। ये बहुत कठिन मामला है, ताकि उसको उसमें शासकों के लिए भी माम कहा पांडवाश्चैव वाली बात आएगी। लेकिन अच्छी बात है, सिस्टम में रखा गया है तो कोई बातें आगे निकलेगी। एक अच्छी बात यह भी है कि आज तक हम जो प्रौढ़ शिक्षा में बोल रहे थे, वाचन, लेखन और गणन, पढ़ना, लिखना और गिनना, ये तीन ही स्किल जो प्रौढ़ शिक्षण के लिए थी, वो अभी पहले पाँच साल के फाउंडेशन में डाल दी जाएगी। और जिसका फाउंडेशन इतना अच्छा होगा उसकी प्राथमिक शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा भी आगे आगे अच्छी होती जा रहेगी। मैं एक बात यहाँ पे क्लियरली बताना चाहूँगा कि दसवीं और बारहवीं कक्षा के बारे में जहाँ तक सवाल है तो क्लेरिटी बहुत दी गई है, लेकिन उनके बारे में नीति के घोषित होने के बाद न्यूज़ में, न्यूज़ में, मीडिया में और कई चर्चाओं में भी ऐसी बातें फैल रही हैं जो कहीं भी नीति में बताई गई नहीं है। हम इतनी बात तय कर लें कि जहाँ तक ten plus two plus three वाली बात थी, तो यहाँ पे पाँच प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार वहाँ स्कूली शिक्षा है। नवा, नया शैक्षणिक और पाठ्यक्रम का ये ढांचा रहेगा। बाद में कॉलेज के लिए क्या होगा उनके बारे में हम अलग से बातचीत करेंगे। मैं समझता हूँ कि ये माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक के बीच का जो एक बंधन था, वो भी यहाँ पूरी तरह से दूर करके उनको एक ग्रुप बना के भी अच्छा काम नीति सूचन कर रही है, ताकि आज तक मैं माध्यमिक वाला हूँ और आप उच्चतर वाले हैं, मैं आप में नहीं जा सकता, आप मेरे में नहीं आ सकते, ऐसी जो बातें चल रही है उससे ये नीति थोड़ा छुटकारा दे पाएगी ऐसा लगता है। एक अच्छी सी बात जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति में बताई गई है वो शिक्षकों की भर्ती के बारे में है, शिक्षकों के कार्य के बारे में है, उच्चतर माध्यमिक उच्च शिक्षण के बारे में है और व्यावसायिक शिक्षा के बारे में भी है। मैं समझता हूँ कि पूरी शिक्षा नीति को अच्छी तरह से समझने के लिए छोटे-छोटे मुद्दे बनाकर उनकी क्लैरिटी यदि हम प्राप्त करेंगे तो अच्छा रहेगा। इसीलिए हम आपके साथ छोटे-छोटे वीडियो में एक-एक मुद्दा उठाकर जो बातें करनी है वो कर रहे हैं। Let me clarify once again, मैं जो कुछ बता रहा हूँ वो राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो शून्य दो शून्य के ड्राफ्ट को पूरी तरह के पढ़ के उनका आधार आपको बताते हुए कह रहा हूँ। Yes, I am giving my opinion on my comments, पर मैं स्पष्ट कह देता हूँ कि ये मेरा सुझाव है, ये मेरी फरियाद है। आप हमारे साथ बने रहिए। नेक्स्ट एपिसोड में हम शिक्षा नीति का लेखा जोखा करते रहेंगे। Thank you very much for being with us. आपके सुझाव का हार्दिक स्वागत है। नमस्कार।
तू ही सागर, तू ही सागर है, तू ही किनारा। ढूंढता है तो किसका सहारा, ढूंढता है तो किसका सहारा।